Dhyan rakhne yogya बहुत ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर पढ़ें। नंबर एक, बदलते मौसम के साथ बहुत से लोगों को अक्सर खांसी की परेशानी शुरू हो जाती है। वहीं कुछ लोगों इस समस्या से काफ़ी लंबे समय से परेशान चल रहे होते हैं। यदि आप भी खांसी की समस्या से लगातार परेशान हैं तो आप अमरूद के पत्तों और लौंग के एक साथ पानी में उबालकर इनका काढ़ा तैयार कर लें। अब इस काढ़े को हल्का गर्म सिप सिप करके पिएं। इस काढ़े में आप एक चम्मच शहद या गुड़ मिलाकर भी पी सकते हैं। हाई ब्लड प्रेशर वाले लोगों के लिए अमरूद के पत्ते का सेवन न करने की सलाह दी जाती है। नंबर दो, यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो चने और किशमिश को एक साथ खाना शुरू कर दें। इनमें अधिक मात्रा में फाइबर होता है जो लंबे समय तक वजन कंट्रोल करता है और शरीर को ताकतवर बनाता है। नंबर तीन, जिन लोगों में यूरिन इन्फेक्शन, खून की कमी, पैरों में सूजन, पेट संबंधी समस्या, आँखों से संबंधित समस्या होती है तो उन्हें धनिए के लड्डू बनाकर खाने चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। नंबर चार, गर्भावस्था में नारियल और मिश्री को खाने से बच्चा सुंदर और गोरा होता है। नंबर पाँच, यदि खांसी की समस्या है तो अदरक के रस में शहद मिलाकर चाटने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। नंबर छः, जो औरतें बैठकर झाड़ू पोछा करती हैं उन्हें कभी भी रीढ़ की हड्डी से संबंधित कोई समस्या नहीं हो सकती। नंबर सात, लौंग के तेल में सरसों के तेल को मिलाकर कमर पर मालिश करने से कमर दर्द में बहुत आराम मिलता है। नंबर आठ, लौंग की तेल की दो तीन बूंदें अपने मसूड़ों और दांतों पर लगाने से दांत दर्द खत्म हो जाता है और मसूड़े बहुत मजबूत बनते हैं। नंबर नौ, जो बच्चे जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं उनकी याददाश्त बहुत तेज होती है। नंबर दस, टमाटर का ज़्यादा सेवन करने से गुर्दे में पथरी और पेशाब में इन्फेक्शन हो सकता है। नंबर ग्यारह, जिन लोगों को एलर्जी होती है वह लस्सी का प्रयोग बिल्कुल ना करें। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।